हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां आपके साथ शेयर करने वाला हूं। वन रैंक वन pension, जी हाँ, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी थी जितने भी हमारे defence के पेंशनर थे। और देखिए, आज से ये मांग नहीं, 1971 से ये मांग चली आ रही है। इसको लेकर एक बहुत महत्वपूर्ण लेटर जारी हुआ है जो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाला हूं, जिसमें बताया गया है कि कैसे OROP को शब्दों के खेल में फंसाया गया, शब्दों के जाल में फंसाया गया हमारे पूर्व सैनिकों को, और वन रैंक वन pension ना देकर वन रैंक मैनी pension या वन रैंक फाइव pension दे दी गई, जिसकी वजह से जो हमारे पूर्व सैनिक हैं उनको बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। और नुकसान ही नहीं हुआ, उनके जो आत्मविश्वास थी, उनकी जो अंदर भावना थी, उसको भी ठेस पहुंचाई गई। तो उन सारी बातों का इस लेटर में जिक्र है जो माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को लिखा गया है। बहुत इंपॉर्टेंट लेटर है और सारी जानकारियाँ उसमें जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगा। इस पर में आप बैंक और ब्रांच कैसे बदल सकते हैं मैं आपको बताऊंगा आज के वीडियो में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। सबसे पहले देखिए, इंडियन एक्स सर्विसमैन मूवमेंट 24 मई 2024 का ये लेटर है जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया को सेंड किया गया है। सबसे इंपॉर्टेंट देखिए ये है, जैसे ही OROP-3 का टाइम नज़दीक आ रहा है, 1 जुलाई 2024 से देखिए IESM जो है या IESL है वो एक्टिव हो गए हैं और अपने लेटर्स का दौर उन्होंने शुरू कर दिया है। इस लेटर में बहुत सी ऐसी अच्छी जानकारियां हैं जो मैं आपको दिखाने वाला हूं। One rank one pension, a long journey, destination a little away. यहां पर देखिए बताया गया है, soldiers and God are remembered only during danger. ये एक बहुत इंपॉर्टेंट यहां पर पंक्ति लिखी गई है, danger past, God is forgotten and soldier is slight. अब ये इसका मतलब क्या है? देखिए, भगवान और सैनिक जो है तभी याद आता है जब आप पर खतरा होता है। युद्ध के समय आपने सुना होगा कि जब देखिए युद्ध का समय होता है तो जितने भी हमारे सैनिक होते हैं उनको ट्रेन से पहुंचाया जाता है या किसी तरह से पहुंचाया जाता है, तो जो आम सैनिक हैं वो अपनी सीटें छोड़ देते हैं। लेकिन क्या वास्तव में युद्ध के बाद भी ये स्थिति देखी जाती है? उसके बाद तो उसको देखिए बाथरूम के पास बैठ के अपनी पूरी जर्नी करनी पड़ती है, लेकिन उसको वेटिंग होने के बावजूद भी जो है कोई ऐसी सीट नहीं दी जाती है जो सम्मानजनक उसकी यात्रा को कंप्लीट करा सके। तो यहाँ पर देखिए वही शब्द बताया गया है कि आप परेशान होते हैं तो भगवान और सैनिकों को याद करते हैं, लेकिन जैसे ही आपका खतरा टल जाता है, आप सेफ स्थिति में आ जाते हैं, आप दोनों ही कंडीशंस को भूल जाते हैं। यहाँ पर देखिए बताया है, what has been implemented is one rank different pension and not one rank one pension. जो हमें दिया गया है वो वन रैंक वन pension नहीं होके वन रैंक डिफरेंट pension है। The journey to OROP started after 1971 war.
OROP was first recommended by the high level committee of problems of ex serviceman, जो देखिए के पी सिंह देव कमेटी थी 1984 में, उन्होंने सबसे पहले देखिए इसकी रिकमेंडेशन दी थी। ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर, आपने भी देखिए जो रेवाड़ी में रैली हुई थी 15 सितंबर 2013 को, वहां पर बताया था, you rightly announced and assure that full OROP will be implemented if your government came to power. यदि आपकी गवर्नमेंट सत्ता में आती है तो पूरी तरह से जो OROP है वो दी जाएगी। The defence fraternity applauded your resolve and announcement for implementation of long pending demand. आपने किया, सभी ने देखिए स्वागत किया इसका। Sir, it look approx 2 years for your government issue policy for the implementation of OROP. 7 नवंबर 2015 को अ फ्रैक्चर्ड OROP, देखिए OROP वर्ड किया गया है, उसके साथ में जो वर्ड यूज किया गया है फ्रैक्चर्ड, यानी OROP तो थी लेकिन टूटी फूटी OROP जो है इश्यू की गई MOD के द्वारा। बाय चेंजिंग द कॉन्सेप्ट, जो कॉन्सेप्ट था उसको चेंज कर दिया गया और यहां पर देखिए दिखाया गया है फ्रॉम क्या होना चाहिए था और क्या कर दिया गया। Future change in the rate of pension will be pass to the pension past pensioner automatically. देखिए जो फ्यूचर में pension बनेगी, जो पेंशनर होगी, उसी के आधार पर जो पास्ट पेंशनर है उनकी भी pension ऑटोमेटिकली रिवाइज हो जाएगी। अब उसको चेंज कर दिया गया, periodically and fix equalisation of pension period of 5 years. अब 5 साल के बाद उसको चेंज किया जाने लगा। और वो भी आप सभी जानते हैं कि देखिए जिसको 2014-15 में जो pension मिल रही थी, अगर हम OROP 2 देखें तो देखिए उससे भी नीचे pension आज के पेंशनर को मिल रही है 10 साल के बाद। तो ये देखिए कहीं ना कहीं खिलवाड़ है हमारे सैनिकों के साथ। Sir, with this play of words, the original definition and concept of OROP has been completely diluted. जो कॉन्सेप्ट था उसको डाइल्यूट कर दिया गया and instead of one rank one pension ये बन गया वन रैंक डिफरेंट pension, या हम कहें one rank 5 pension. Sir, financial effect जो देखिए मनोहर खट्टर जी पर्रिकर जी थे, उन्होंने बताया था 2015 में कि देखिए 8,298 करोड़ जो है एक्सपेंडिचर लगेगा, जो सरकार के ऊपर कुछ ज़्यादा नहीं था, और जैसा कि यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर ऑफ द्वारा वादा भी किया गया था। Now in 2024 may we request you to fulfil your assurance and implementation of full OROP, which reads one rank one pension implies that uniform pension to be paid to the armed forces personnel retiring in the same rank with same length of service irrespective of date of retirement and future enhancement in the rates of pension to be automatically passed to the past pensioners. जो भी है उनको पहुंचाई जाएगी, जो भी बेनिफिट है उनका। This implies bridging the gap between the rate of pension of the current pensioners and the past pensioners, and also future enhancements in the rate of pension to be automatically passed to the past pensioners. तो देखिए इसके बारे में यहाँ पर पूरी चीज़ बताई गई है, जिससे हमारे सैनिक हैं उनकी ऑनर, डिग्निटी और इंटीग्रिटी को जो है कह सकते हैं आप प्रोटेक्ट किया जा सके। और यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट मांग की गई है, implementation of full OROP will be a step to recognise and knowledge Acknowledge their services to the nations, great Bharat can always afford. देखिए बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये लेटर है और इस लेटर का एक एक वर्ड जो है बहुत महत्वपूर्ण है जो यहाँ पर लिखा गया है। तो इस लेटर की देखिए जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है। किसने भेजा है, क्यों भेजा है, अगर हम उसकी अंदर तक ना जाएं तो लेटर की जो थीम है, जो एसेंस है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब चलते हैं आगे। देखिए मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो ऑलरेडी बनाया था इस पे, स्पर्श में बैंक अकाउंट या ब्रांच कैसे चेंज करें, इसके बारे में कंप्लीट सॉल्यूशन है। आप चाहें तो ये वीडियो देख सकते हैं, इसका लिंक आपको आई बटन या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर स्पर्श में अकाउंट नंबर चेंज कैसे करें, आपको बैंक चेंज करना है, ब्रांच चेंज करना है या अकाउंट नंबर चेंज करना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने स्टेप बाय स्टेप लिखा हुआ है। ओपन न्यू अकाउंट, आपके देखिए जैसे भी इस महीने की अगर pension आपको आ जाती है तो आप उससे पहले भी या सेम डे आप अपना अकाउंट दूसरे बैंक में ओपन कर सकते हैं। अपना ट्रांसफ़र करें bank branch, apply for chequebook. जैसे ही आपका बैंक अकाउंट खुल जाता है या ट्रांसफ़र हो जाती है ब्रांच तो आप चेकबुक के लिए अप्लाई कर दें, क्योंकि उसमें आपका account number, name, IFSC code सब कुछ होता है। आपके पास चेकबुक आ जाएगी। Log in to Sparsh, manage profile में जाना है, बैंक डिटेल्स में जाना है। बैंक डिटेल रहेगा, आईएफएससी कोड रहेगा, जो बैंक नेम है और ब्रांच है वो ऑटोमेटिकली आ जाएगी। तो यहाँ पर आपको देखिए जो एरो दिखाया गया है, ये जो एरो से पहले ये एडिट वाला ऑप्शन है फर्स्ट वन, तो आपको इस पर क्लिक करना है और इसके अंदर अपना नया अकाउंट नंबर, नया आईएफएससी कोड डालना है। आपकी ब्रांच और बैंक नेम ऑटोमेटिकली यहाँ पर फीड हो जाएगा। सपोर्टिव डॉक्यूमेंट्स, कैंसिल चेक चाहिए तो इसलिए मैंने आपको बोला कि आपको पहले चेकबुक के लिए अप्लाई करना है, आपको कैंसिल बैक चाहिएगा, पीडीएफ बनाना है, उसका अटैच कर देना है। You will get token number, आपको टोकन नंबर मिलेगा। अब स्पर्श में अकाउंट नंबर चेंज कैसे करें, तो जैसे मैंने आपको बताया स्पर्श में अगर आपको चेंज करना है तो क्या कार्रवाई आपको करनी होगी। स्पर्श में अपडेट करें, first pension at new bank या ब्रांच। जैसे ही आपका नई ब्रांच में, नई बैंक में pension आ जाती है, उसके बाद आप वहां से pension स्लिप को अपलोड करें। यानी आपने अपना काम कर दिया, टोकन नंबर हो गया है, वो आपका अपलोड हो जाएगा। उसके बाद में आपकी पहले महीने की जो pension स्लिप आएगी उसको लेके डाउनलोड करें और आप एक एप्लीकेशन लिखें कि देखिए अब हम अपना जो अकाउंट है इस बैंक का dsp अकाउंट में कन्वर्ट करना चाहते हैं, सैलरी पैकेज pension के रूप में कन्वर्ट करना चाहते हैं, और उसके लिए आप एप्लीकेशन दें और अपनी pension स्लिप लगाएं कि हमारे आपकी ब्रांच में जो है pension आ रही है तो हमारा अकाउंट जो भी आपका बैंक है उसमें जो भी defence सैलरी पैकेज है, pension अकाउंट है, उसमें आप कन्वर्ट करें, चाहे पीएनबी रक्षक प्लस हो, शौर्य का सम्मान हो, चाहे dsp हो, ऐसे बहुत सारे स्कीम बहुत सारे बैंक्स में है। तो आप अपने अकाउंट को बदल के अपनी ब्रांच को स्पर्श में चेंज करके उसके बाद ये काम करना ना भूलें, ताकि आपको जो भी defence पेंशनर की फैसिलिटी मिलती है वो आपको मिलती रहें। ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।